Hello guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले Nifty 50 prediction for tomorrow के बारे में कि मंडे को हमारा मार्केट कहाँ ओपन हो सकता है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है या कहाँ पर आपको ट्रेड करना चाहिए जहाँ से आपका पैसा बने। अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हुए तो आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि प्लीज़ चैनल को कर लो सब्सक्राइब एंड वीडियो को कर दो लाइक, बिकॉज इस वीडियो में जो आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली वो और कहीं नहीं मिलेगी। प्लस आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उधर आपको इंट्राडे ट्रेड फ्री में अवेलेबल होती हैं। प्लस बहुत सारे लेवल्स, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको शेयर की जाती है ऑन अ डेली बेसिस, जिससे आप और आसान बनाते हैं अपनी ट्रेडिंग जर्नी या फिर इन्वेस्टिंग जर्नी। तो जल्दी से शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं यह है वीकली चार्ट, इसमें आपको बहुत सारी लाइनें दिख रही होंगी, इनके बारे में डिस्कशन करेंगे। अगर आप नए हैं, अगर आप पुराने हैं तो आप लोगों को पता होगा कि ये ट्रेंड लाइन क्यों है, क्या है, कैसे है। तो फ्राइडे को हमारा मार्केट बहुत ही शानदार क्लोजिंग दिया था, लगभग 270 पॉइंट के आसपास, 1.7% मार्केट ऊपर था एंड बहुत ही क्रूशियल लेवल पर मार्केट आके हमारा रुका है। तो ये वीडियो मैं ज़्यादा लंबी नहीं बनाऊंगा क्योंकि कल की वीडियो में मैंने सब कुछ डिस्कशन कर लिया था कि मंडे को क्या हो सकता है, वीक का सिनेरियो क्या है या फिर मंथली सिनेरियो क्या है। अभी हम बात करेंगे सिर्फ मंडे के बारे में कि 15 मिनट कैंडल पे आपको कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है, क्या ध्यान में रखना है, कहाँ पर आपको ट्रेड बनेगी अच्छी वाली। क्यों मुझे, मैं भी चाहता हूँ कि आप लोग का पैसा बने और आप भी यही चाहते हैं शायद आप लोग का पैसा बने, इसलिए वीडियो ज़रूर पूरा देखिए। तो हम आ चुके हैं 15 मिनट के चार्ट के ऊपर। तो हमारा मार्केट एक क्रूशियल लेवल पे रुका है। लेवल बता देता हूँ, अभी है 17,600 के आसपास। इसने रिजेक्शन लिया है। ये हमारी एक ट्रेंड लाइन काफ़ी पुरानी आ रही है, जो कि आप ये ब्लू कलर का ट्रेंड लाइन देख रहे हैं, ये वाली, तो ये काफ़ी पहले से चलती आ रही है। यहाँ पर इसने लिया है रिजेक्शन। अब मंडे को तीन सिनेरियो बन सकते हैं, या फिर हमारा मार्केट गैप अप ओपन हो, या फिर हमारा मार्केट गैप डाउन ओपन हो, या फिर फ्लैट ओपन हो। एक और चीज़, आज कल की वीडियो मैंने एक ऐसा इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं बताया था जो आज डिस्कस करूंगा, लेकिन पहले मैं आप लोगों को लेवल्स बता दूं, उसके बाद वो पॉइंट पे हम आएंगे, ठीक है। तो हमारे मार्केट के लिए नेक्स्ट जो हर्डल या फिर बोला जाए कि इंपॉर्टेंट टारगेट होना चाहिए वो है सत्रह हज़ार सेवन सिक्सटी और सेवन फिफ्टी के आसपास का। हमारा मार्केट यहाँ तक इजीली जा सकता है आने वाले 2-3 दिन के अंदर, ठीक है। अगर हम बात करें यूएस का, डाउ जोन्स और नैस्डैक काफ़ी अच्छी क्लोजिंग दी है, उस हिसाब से जो हमें लग रहा है वो लग रहा है कि मार्केट लगभग 150 पॉइंट ऊपर ही खुलेगा। वहाँ से अगर मार्केट हमारा मान लीजिए यहाँ कहीं पे खुलता है तो देखिए ये तो आपका मिस हो गया, क्योंकि आप जो ट्रेड लेंगे वो मॉर्निंग में जाके लेंगे ना, तो उसके बाद मार्केट के चांसेस हैं ऊपर की तरफ जाने के, और ऊपर कहाँ तक जा सकता है, आप ये जो ट्रेंड लाइन देख रहे हैं ये हमारा सत्रह हज़ार सेवन सिक्सटी का लेवल। अब ये लेवल कहाँ से निकला है अभी मैं आपको थोड़ी देर में बता दूंगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट है, अगर मार्केट हमारा गैप डाउन ओपन होता है तो फिर वापस से हमें ये देखना है क्या इस रेंज के आसपास यानी कि सत्रह हज़ार छः सौ के आसपास मार्केट प्रेशर फील कर रहा है या फिर इसको तोड़ के ऊपर निकल जा रहा है। अगर ऊपर निकल जाएगा तो आपके लिए एक सी कॉल बन जाएगा।
यहाँ कहीं पे इसके ऊपर पाँच मिनट का कैंडल मिनिमम क्लोज होने देना और उसके बाद आप इसको ट्रेल करते हुए ऊपर की तरफ जा सकते हो। अगर आप नए हैं तो आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा आप टेलीग्राम पर आओ, वहाँ पर मैं आपको एग्जिट पोजीशन बता देता हूँ कि कब आपको निकलना है या कब आपको एंट्री लेना है। और अगर आपको ऐसा दिखता है जैसे कि यहाँ पे हमने देखा कि क्रॉस तो किया लेकिन नीचे की तरफ क्लोजिंग दिया है, मंडे को अगर यहाँ से रिजेक्शन लेता है तो आपके लिए एक पी साइड में कॉल बनेगी। कहाँ तक बन सकती है वो अपना ये जो ट्रेंड लाइन है यहाँ तक आपकी कॉल पी साइड में कॉल बनेगी, जो कि हमारे लेवल है लगभग सत्रह हज़ार। एग्जैक्ट लेवल बता देता हूँ कि अगर नीचे आएगा मार्केट तो कहाँ तक आपका पहला टारगेट होना चाहिए कल के दिन। तो सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस, पाँच सौ तीस के आसपास आपका फर्स्ट लेवल होना चाहिए नीचे साइड में, ठीक है। ऊपर सत्रह सात सौ साठ तक मार्केट जा सकता है, हो सकता है मंडे को चला जाए, हो सकता है नेक्स्ट दो दिन में जाए। इंपॉर्टेंट फिर ये हो जाएगा क्या हमारा मार्केट इस लेवल को तोड़ रहा है। अब ये लेवल इंपॉर्टेंट क्यों बना है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए मार्केट ने गैप क्रिएट किया है, ठीक है, तो मार्केट आइदर यहाँ से रिजेक्शन लेगा या फिर ये गैप फिलिंग करेगा। गैप फिलिंग कर देता है तो हमारे लिए बहुत ही अच्छा रहेगा आने वाले दिनों में। सेम लेवल पे मार्केट पहले भी सपोर्ट ले चुका है, काफ़ी बार सपोर्ट और रेजिस्टेंस का लेवल है, तो ऑब्वियस सी बात है फॉर श्योर यहाँ पे मार्केट में हलचल दिखेगी, प्रेशर देखने को मिलेगा। बट क्या मार्केट वो प्रेशर झेल जाएगा वो इंपॉर्टेंट है। एक और चीज़ जो आज मेरे नोटिस में आई, जो मैंने कल के वीडियो में आप लोगों को नहीं बताया था, देखिए मैंने ऊपर के और नीचे के टारगेट आपको बता दिए। अगर मार्केट इस ब्लू लाइन के ऊपर ओपन होता है तो आपके लिए सत्रह हज़ार सात सौ साठ के टारगेट है। अगर इसके नीचे ओपन होता है और ब्लू लाइन से रिजेक्शन लेता है तो आपके लिए नीचे के लेवल है सत्रह हज़ार पाँच सौ तीस। प्लस अगर आप फ्लैट ओपन होता है तो आपको इंपॉर्टेंट ये है कि ये ब्लू लाइन जो हमारा लेवल है सत्रह हज़ार छः सौ बीस के आसपास, इसके आसपास से क्या हो रहा है, हरकत क्या हो रही है पाँच मिनट की कैंडल में या फिफ्टी मिनट कैंडल में, उस हिसाब से आपको पीई और सी डिसाइड करना पड़ेगा। अगर आप बहुत ही ज़्यादा नए हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट रहेगा टेलीग्राम पर ज़रूर आओ और उधर जो मैं बताऊं वैसा देखो समझो, उसके बाद ज़रूरी नहीं है आपको कल ट्रेड लेना है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है, पहले आप समझो कि चल क्या रहा है मार्केट के अंदर। अब बात कर लेते हैं जो मैंने एक, एक और चीज़ नोटिस की है उसके बारे में, तो वो जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों के लिए। ओके सो हाँ, ये ब्लैक कलर का जो लाइन है ना, जहाँ मैंने बताया अगर पीई साइड में आता है तो ये आपका टारगेट है, वो लाइन काफ़ी पहले से आ रही है, जहाँ पर मार्केट ने दो बार यहाँ पे यहाँ सपोर्ट लिया, उसके बाद यहाँ सपोर्ट लिया एंड अभी फ़िलहाल उसके ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। अब आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है, जो मैं आज की वीडियो में आपको बताना चाहता हूँ वो ये है, ध्यान से देखिए और ध्यान से समझिए, ठीक है। हमें एक ये ट्रेंड लाइन दिख रही है, हमें एक ये ट्रेंड लाइन दिख रही है, प्लस हमें कुछ ऐसा दिख रहा है, कुछ ऐसा दिख रहा है, ठीक है। अब ये क्या है? ये है डाउन ट्रेंड का चैनल।
ठीक है, मार्केट जाता है यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करता है, उसके आसपास रेजिस्टेंस फेस करता है, बार बार रेजिस्टेंस फेस करता है, तो इसलिए ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट बना है। सो पहली बात ये मुझे नहीं लगता बहुत सारे लोगों ने ये कवर किया होगा यूट्यूब के ऊपर, बट मैं कवर करके दे रहा हूँ ताकि आप लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन भी पहुँचे। अब अगर ये है तो इसके हिसाब से देखिए, ये थोड़ा लंबे व्यू की हम बात कर रहे हैं, तो अगर हमारा मार्केट 17,800 जो मैंने बताया कि सत्रह हज़ार सेवन सिक्सटी से 17,800 ये एक लेवल है, इसको तोड़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पहले नंबर पे अगर मार्केट को ऊपर जाना है। अगर नहीं जाना तो यहीं से मार्केट रिवर्सल हो जाएगा। ठीक है, एक और चीज़ आप देखिए, यहाँ पे मार्केट गया, टच किया, उसके बाद एक छोटा सा बना, उसके बाद बड़ा बना। एक सेकेंड सही से बनाने दो, जो मुझे एक नोटिस हो रही है चीज़ वो बताना चाह रहा हूँ मैं आप लोग को। यहाँ पे मार्केट ने टच किया, यहाँ मार्केट ने टच किया, यहाँ मार्केट ने टच किया, लेकिन उसके बीच में भी लोज बने हैं, ये देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं आप। तो क्या इस बार बहुत बड़ा नीचे की तरफ बनेगा, ये एक क्वेश्चन मुझे आ रहा है दिमाग में। ठीक है, हो सकता है आप भी ये चीज़ सोचें, बट बड़े लेवल पे जो वहाँ पर सपोर्ट देखने को मिला है वो कहीं यहाँ होगा। अगर यहाँ से रिजेक्शन ले लेता है हमारा मार्केट तो, तो नेक्स्ट वीक के लिए सत्रह हज़ार सेवन सिक्सटी से सत्रह हज़ार आठ सौ ये इंपॉर्टेंट लेवल, जब इसको मार्केट तोड़ देगा उसके बाद जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल हैं वो इस ट्रेंड लाइन के हिसाब से जो निकल के आ रहे हैं वो मैं आप लोग को बताना चाहता हूं। एंड वो लेवल लगभग लगभग आएंगे सत्रह हज़ार आठ सौ पचास। ठीक है, यहाँ कहीं पे मार्केट निकलेगा कल, अगर यहाँ निकलता भी है, ठीक है, तो हमारे लिए लेवल्स निकल के आ गए हैं। पहला हडल हमारे लिए जो बन के आया है वो है सत्रह हज़ार सेवन सिक्सटी सेवन फिफ्टी से सत्रह हज़ार आठ सौ, सत्रह हज़ार सेवन सिक्सटी से सत्रह हज़ार आठ सौ। दूसरा लेवल निकल के आया सत्रह हज़ार आठ सौ पचास से नौ सौ। ठीक है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल बनेगा। पहले अगर मार्केट इसको तोड़ता है देन आप एक और रैली एक्सपेक्ट कर सकते हैं जो कि सौ पॉइंट की और होगी। उसके बाद ऑब्वियसली हमारा एटीन थाउजेंड का लेवल है ही जो अल्टीमेटली मार्केट को तोड़ना पड़ेगा। तब तक हम मार्केट में बुलिश नहीं हो सकते हैं। हम एक व्यू बना सकते हैं अगर इसको तोड़ देता है कि मार्केट बुलिश है, लेकिन हो सकता है इससे रिजेक्शन आ जाए, तो जब तक इसके ऊपर नहीं जाता है, उसके बाद एटीन थाउजेंड के ऊपर नहीं जाता, तब तक हम मार्केट में बुलिश नहीं हो सकते हैं। आपको बहुत ही संभल कर ट्रेड करना पड़ेगा। हो सकता है यहाँ पे ट्रैपिंग आ जाए और आप यहाँ फंस जाएं, आपका बड़ा पैसा लूज कर सकते हैं। तो मैं ये नहीं चाहता हूँ कि आपके साथ ऐसा हो। प्लस मंडे के आपको लेवल बता दिए, ऊपर की तरफ सत्रह हज़ार सेवन सिक्सटी यहाँ तक मार्केट हमारा जा सकता है, ज़्यादा दूर नहीं है, डेढ़ सौ पॉइंट है, यानी कि बोला जाए तो कितना परसेंट हो गया, एक परसेंट से एक परसेंट के आसपास, छः सौ सात सौ पचास, डेढ़ सौ पॉइंट, यानी कि वन सेवेंटी फाइव में एक परसेंट। या अगर मार्केट हमारा एक परसेंट ऊपर कल क्लोज होता है तो हम इस ब्लैक लाइन के ऊपर क्लोजिंग देंगे, जो हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात होगी। नीचे की बात करें तो नीचे ज़्यादा उम्मीद नहीं है मार्केट के जाने की, बट फिर भी अगर जाएगा तो सत्रह हज़ार पाँच सौ तीस, चालीस, पचास के आसपास, यानी कि यहाँ से जिस लेवल पर अभी है वहाँ से पचास, साठ, सत्तर पॉइंट नीचे मार्केट जा सकता है। तो इन चीज़ों पे आपको रखना है ख्याल। तो आई होप आप लोग को वीडियो समझ आएगा, आप लोग को लेवल समझ आए होंगे। अगर कुछ भी अच्छा लगा है तो आप लोगों से सिर्फ रिक्वेस्ट है मेरी कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड मेरे टेलीग्राम पर आओ, एक बार ज्वाइन करके देखो, या फिर जो पुराने अपडेट्स पढ़े उनको एक बार पढ़ के देखो। अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप लोग का स्वागत है उधर, क्योंकि छोटी कम्युनिटी है उधर, ज़्यादा लोग नहीं है, छोटे कम लोग रहेंगे उतना बेहतर है। मैं आप लोगों के साथ ट्रेड करता हूँ, आप लोग को बताता हूँ, आपको गाइड करता हूँ, आपको लेवल्स देता हूँ, आपको बताता हूँ मार्केट नेक्स्ट क्या मूव करने वाला है, ये सब कुछ आपको उधर ही मिलेगा। देन नाइट में या फिर इवनिंग टाइम में हम एक वीडियो लेके आते हैं जिसमें हम PREDICTION FOR TOMORROW की बात करते हैं कि कल मार्केट में क्या हो सकता है। उसके अलावा मैं शॉर्ट्स वीडियो बनाता हूं जहां पर हम बात करते हैं स्टॉक्स के बारे में, उनके लेवल्स बताता हूं आपको एक मिनट के अंदर कि आप अगर ये स्टॉक खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट लेवल क्या है। तो काफ़ी कुछ है चैनल पे, आप लोग एक बार ज़रूर विजिट करिए। थैंक यू सो मच, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ।